यह देखिए दोस्तों SSA 107DP या हुजा कमपनी एम्पिरिफायर जैसे बटन को आन करता हूं और यह तार को मैं लगाता हूं बोर्ड में यह यहां पर सिरीज बलब जल जा रहा है और जैसे इसको ताप छुड़ा देता हूं बंद हो जा रहा है फिर से लगाता हूं फिर से ज दल जा रहा है यह समस्या देखिए दोस्तों यदि मैं तार को टारेट में लगाता हूं बोल्टेज 220 बोल्टेज पर बिना सिरीज के तो अंदर से धुआ उठने लगता है दोस्तों तो दोस्तों इसके अंदर मैं आ चुका हूं पलेट को दिखा रहा हूं और टास फार्मर और भी देख लिजिए तो हम पहले क्या करेंगे पहले हम टास फार्मर के वोल्टेज आउट पुट चेक करेंगे कि आउट पुट पे वोल्टेज कितना इसको मिल नहां है तो नमस्कार दोस्तों शंकरिल टोनिचल में आप सभी को फिर से हादि स्वागत करता हूं दोस्तो आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल संकल टॉनिक आप लोग के बीच में लेकर रहा हैं एक सो साट वाट का एंपलेफायर अहुजा कंपनी का तो यह तार को मैं एक बार छोड़ा कर देख ले रहा हूं जो यहां पे आउट पुट बोल्टेज के तार लगा ह हुआ है नीला कलर का उसको हम छोड़ा कर देख ले रहे हैं अभी छोड़ाने के बाद में हम फिर शेव वोल्टेज के अंदर देंगे इन करेंगे वोल्टेज एसी तब हम देखेंगे कि क्या यह सोर्टिंग बता रहा है कि नहीं बता रहा है एदी छोड़ाने के बाद यह समस्य से दिखा दर है तो हम अलाग बताते हैं आपको यह देखिए तार यह यह तार जो है यह सी का जो कि अंदर वुल्टेज टास्पार्मर में इन हो रहा है यह टास्पार्मर में यह तार अंदर जा रहा है तो यह इन हो रहा है जो कि अभी आपको देखिए लाल तार यह है सब्सक्राइब अब एक पिसले से पहले कि कि श्रीज ब्लब ज़लने लगता है अब क्या करेंगे हम यह आपको दिखा रहे हैं कि तार देखिए यह टास्फार्मर का इन वोल्टेज 230 वोल्टेज 220 वोल्टेज जाता है और आउट निकालता है तो आउट जब निकालता है तब हम वोल्टेज को देखते हैं कि क्या यह टास्फार्मर निकाल लाग नहीं निकाल लाग अब यहां पर ह प्रिखर लाएंगगे इसतार को हम में सपनाइ देंगे फिर से में करके कि अब हम यहां हमने कर लिया है और फिर देखते हैं देखिए जैसे इसको यहां करता हूं या nagro लाए चृच राहना है दोस्तों हमने वीडियो को रोक करके एक टार छोडा ले रहा हूं लाल वाला अब देखिए लाल तार हमें चुडा लिया अब यहीं पर लगा था लेकिन अब क्या करेंगे हम यहाँ पर बोल्टेज नहीं चेक करेंगे अब हम चेक करेंगे टास्क फार्मर के टास्क फार्मर सही है कि खराब है तो पहले हम देखते हैं टास्क फार्मर के जो सप्लाई वाला तार है जहां सप्लाई तार अंदर जाता इन होता है तो देखें यहां पर क्या बता रहा है यहां पर 0.02 लिए से बता रहा हुआसा है तो यह क्या बता रहा है कि हमने टासFarmer को टार भी छुड़ा लिया है अब क्या करेंगे टासFarmer अंदर से लग रहा है कि सोटिंग है क्योंकि यह हमने देख लिया है कि कोई कंटिने लिए लिए लगा रहा है तो दोस्तों हम यहां पर क्या करेंगे अब इसको हम यहां रीपरिंग नहीं करेंगे जिसका मसीन है इंपिली फ्यारों बताएं ज्यादा खर्चा लगे तना बनाना अब यहां पर टाश्फरम कराब है तो कहेगा बनाने के लिए तो आपको देखाऊंगा को सकता है टास्फरम लगाने के बाद में विमारी और और कोई निकल जाये तो आपको वीडियो मिल जाएगा देखने के के लिए तो ठीक है मैं वीडियो को बनने के लिए मैं आपको धन्वाद करता हूं वीडियो को सब्सक्राइब करता हूं जय हिंद जय भारत बंदे मां थांक्स